हेलो प्यारे साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका studykr के इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज science की सीरीज में हम जो टॉपिक लेकर आए हैं वह है एंजाइम। एंजाइम से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। यह जो हमारी सीरीज है, 2500 से अधिक प्रश्नों की जो सीरीज है वह लगातार चल रही है, जिसके हमने 17 पार्ट बना चुके हैं। यह हमारा 18वां पार्ट है जिसमें हम एंजाइम के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अगर आपने इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो उनको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें आपको मिलेंगे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। यह जो वीडियो सीरीज है यह आपकी प्रत्येक परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। जैसे upsc, mppsc, Vyapam, RRB, SSC जितने भी एग्जाम हैं उन सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। और इसके जो प्रश्न हैं वह आपके सिलेबस के अनुसार हैं और वो जो प्रश्न हैं वह आपको परीक्षा में देखने को भी मिल सकते हैं। तो प्यारे मित्रों, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन ज़रूर करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। वहां जाकर के आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ट्विटर ट्विटर पर भी फॉलो करें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसके वीडियो के अंत में एक महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी, उसको सुनने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना है और जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को आपको अटेंड करना है। तो प्यारे मित्रों, चलिए चलते हैं, करते हैं वीडियो को स्टार्ट और देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एंजाइम के बारे में सही है? तो हमें बताना है कि एंजाइम के बारे में, जिसे हम प्रक्रियन भी कहते हैं, एंजाइम भी कहते हैं, तो इसके बारे में कौन सा कथन सही है? पहला है, एंजाइम एक प्रोटीन है। दूसरा है, प्रतिक्रिया को तेज करने के लिए एक एंजाइम उत्प्रेरक के रूप में उपयोग किया जाता है। तीसरा ऑप्शन है, एंजाइम सेलुलर अर्थात कोशिकीय चयापचय क्रियाओं में भी भाग लेते हैं, या उपरोक्त सभी विकल्प सही है। प्यारे साथियों, इसका सही जवाब आपको बताना है कि एंजाइम के बारे में कौन सा कथन सही है। ये चार कथन आपके सामने हैं, इनमें से हमको बताना है कि कौन सा कथन सही है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। निम्नलिखित में कौन सा कथन एंजाइम के बारे में सही है? क्या एंजाइम एक प्रोटीन है?
प्रतिक्रिया को तेज करने के लिए एंजाइम उत्प्रेरक के रूप में उपयोग किया जाता है या एंजाइम सेलुलर चयापचय प्रक्रियाओं में भी भाग लेते हैं। उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। तो प्यारे दोस्तों, इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। जो एंजाइम होते हैं वह एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं। यह किसी प्रक्रिया जो हमारे शरीर के अंदर जो क्रियाएं होती हैं उनको ये तेज कर देते हैं, उत्प्रेरक के रूप में बढ़ाने का काम करते हैं और हमारी जो मेटाबॉलिक क्रियाएं होती हैं कोशिका के अंदर उन सभी प्रक्रियाओं में भी भाग लेते हैं। तो इस प्रकार जो हमारा सही उत्तर होगा वह होगा उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, बेबी फूड्स को बनाने में कौन सा एंजाइम का उपयोग किया जाता है? जो बच्चों के लिए हम भोज्य पदार्थ बनाते हैं उसमें कौन से एंजाइम का उपयोग किया जाता है? एमाइलेज, रेनिन, ट्रिप्सिन या उपरोक्त में कोई नहीं। तो प्यारे मित्रों, इसका सही जवाब आपको देना है कि जो बेबी फूड्स हैं, जो बच्चों के लिए हम भोजन बना भोज्य पदार्थ बनाते हैं, उनमें हम किस एंजाइम का उपयोग करते हैं? एमाइलेज, रेनिन, ट्रिप्सिन, उपरोक्त में कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आपको बताना है कि जो बेबी फूड्स होते हैं, जो बच्चों के लिए भोज्य पदार्थ बनाए जाते हैं, जिनका उपयोग बच्चे करते हैं, तो उसमें हम किस एंजाइम का उपयोग करते हैं? सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। तो क्वेश्चन टू का जो सही आंसर होगा वह होगा ट्रिप्सिन। जो बेबी फूड्स होते हैं उनको बनाने में किस एंजाइम का उपयोग करते हैं? ट्रिप्सिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे एंजाइम का नाम बताएं जो युवा पशुओं के पेट से उत्पन्न होता है और डेयरी उद्योग में पनीर का उत्पादन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो हमें ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो युवा पशु होते हैं उनके पेट से उत्पन्न होता है और जो डेयरी उद्योग उद्योग है उनमें पनीर बनाने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। ट्रिप्सिन, पेप्सिन, लिग्नाइनेज या रेनिन। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। क्या होगा इसका सही आंसर? ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो यंग जो एनिमल्स होते हैं उनके पेट में वह उत्पन्न होता है और डेयरी उद्योग में पनीर का उत्पादन करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसा कौन सा एंजाइम है, सभी लोग बताएं क्या होगा इसका सही उत्तर। ट्रिप्सिन, पेप्सिन, लिग्नाइनेज या रेनिन।
तो प्यारे मित्रों, इसका सही जवाब क्वेश्चन थ्री का जो सही जवाब होगा वह होगा रेनिन। इसका क्वेश्चन थ्री का जो सही जवाब होगा वह क्या होगा? रेनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एंजाइम का नाम बताएं जो वसा को पचाने में मदद करता है। ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो फैट को पचाने में मदद करता है। लाइपेज, सुक्रस, माल्टेज, फ्रुक्टोज। तो हमें उस एंजाइम का नाम बताना है जो फैट के पाचन में मदद करता है। लाइपेज, सुक्रस, माल्टेज, फ्रक्टोज। एक एंजाइम का नाम बताएं जो फैट को पचाने में मदद करता है। तो बताएं जल्दी से इसका सही आंसर क्या होगा। एक एंजाइम का नाम बताएं जो फैट को पचाने में मदद करता है। इस क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन फोर का हमें बताना है सही आंसर। जो इसका सही आंसर क्या होगा, ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो फैट यानी वसा को पचाने में मदद करता है। लाइपेज, सुक्रस, माल्टेज या फ्रुक्टेज। तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वह होगा लाइपेज। लाइपेज जो, जो एंजाइम है वह फैट को, जो हमारा वसा है उसके पाचन में यह मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम शब्द की गणना किसने की थी, अर्थात एंजाइम शब्द को किसने दिया था यह बताना है। विल्हेम कोहने ने, अल्फ्रेड रसेल ने, रॉबर्ट कोच ने, रोजलिंद फ्रैंक, फ्रैंकलिन ने। तो इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब देना है कि एंजाइम शब्द की गणना अर्थात इस शब्द को गढ़ने वाले यानी बनाने वाले, देने वाले व्यक्ति कौन थे। Wilhelm Kuhne, Alfred Russel, Robert Koch, Rosalind Franklin. तो प्यारे मित्रों, इसका आपको देना है सही जवाब कि एंजाइम शब्द को किसने दिया था। विल्हेम कोहने ने, अल्फ्रेड रसेल ने, रॉबर्ट कोच ने या रोजलिंद फ्रैंकलिन ने। इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब देना है। क्या होगा इसका सही जवाब? एंजाइम शब्द की गणना या उसको बनाया किसने था, किसने दिया था ये एंजाइम शब्द। प्यारे साथियों, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वह होगा विल्हेम कोहने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे एंजाइम का नाम बताएं जो प्राकृतिक तौर पर प्रोटीन नहीं है। तो हमें ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो प्राकृतिक रूप से प्रोटीन नहीं है। पहला है सेल्यूलेज, दूसरा है जाइलेनेज और तीसरा है राइबोजाइम, या चौ, जो चौथा ऑप्शन है वह है पेप्टिडाइसियस। तो हमें इसका सही उत्तर बताना है कि ऐसे एंजाइम का नाम बताएं जो प्राकृतिक तौर पर प्रोटीन नहीं है। तो इसका सही जवाब आप सभी लोग दीजिएगा, कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है सभी को।
तो ऐसे एंजाइम का नाम बताना है जो प्राकृतिक तौर पर, प्राकृतिक रूप से प्रोटीन नहीं है। सही जवाब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, क्या होगा इसका सही जवाब। तो क्वेश्चन सिक्स का सही जवाब जो होगा वह होगा राइबोजाइम। राइबोजाइम जो है वो प्राकृतिक रूप से या प्राकृतिक तौर से एक प्रोटीन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा एंजाइम का उपयोग बिस्किट निर्माताओं द्वारा आटे में प्रोटीन के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है? हमें बताना है उस एंजाइम का नाम जिसका उपयोग हम प्रो, बिस्किट जो निर्माता हो, होते हैं वह आटे में प्रोटीन के स्तर को कम करने के लिए करते हैं। एमाइलेज, प्रोटीएज, सेलुएज या जाइलेनेज, क्या होगा इसका सही आंसर? आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बिस्किट निर्माता जो हैं आटे में प्रोटीन के स्तर को कम करने के लिए किस एंजाइम का उपयोग करते हैं। तो सही जवाब आप सभी लोग दें, क्या होगा इसका सही जवाब? कौन सा एंजाइम जो है वो बिस्किट निर्माता आटे में प्रोटीन के स्तर को कम करने के लिए करते हैं? तो क्वेश्चन सिक्स का सही जवाब आपको देना है। क्या होगा क्वेश्चन सिक्स का सही जवाब? सभी लोग कमेंट करके बताएं क्या होगा इसका सही जवाब। तो क्वेश्चन सेवन जो होगा उसका सही जवाब होगा प्रोटीएज। प्रोटीएज जो है वो बिस्किट निर्माता प्रोटीन के स्तर को कम करते हैं। जो आटा होता है आटे में प्रोटीन के स्तर को कम करने के लिए प्रोटीएज नामक एंजाइम का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे निष्क्रिय एंजाइम जो उनके कोफैक्टर के साथ बाध्य नहीं होते हैं उन्हें कहा जाता है। तो हम उन्हें क्या कहते हैं? ऐसे निष्क्रिय एंजाइम जो अपने कोफैक्टर के साथ बाध्य नहीं होते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? तो प्यारे साथियों, आपके जो ऑप्शन हैं वो ऑप्शन आपके सामने हैं, बताएं क्या होगा इसका सही जवाब। ऐसे निष्क्रिय एंजाइम जो उनके कोफैक्टर के साथ बाध्य नहीं होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? एपिनो एंजाइम, कोई एंजाइम, एंजाइम इनहेबिट इनहेबिटर्स या हेलो एंजाइम्स, क्या कहलाते हैं? इन सभी जो ऑप्शन है आपके सामने बताएं। ऐसे निष्क्रिय एंजाइम जो अपने कोफैक्टर, कोफैक्टर मतलब ऐसे जो नौ, जो ऐसे प्रोटीन जो नॉर्मल होते हैं, ज़्यादा वो पेप्टाइड बंध से नहीं बंधे होते हैं, तो ऐसे जो एंजाइम होते हैं उन्हें हम को एंजाइम कहते हैं या कोफैक्टर्स कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वह होगा एपिनो एंजाइम। एपिनो एंजाइम जो है वह ऐसे निष्क्रिय एंजाइम है जो अपने कोफैक्टर के साथ बाध्य नहीं होते हैं। मनुष्यों में स्लेबरी एमाइलेज एंजाइम स्टार्च को तोड़ता है, इस प्रतिक्रिया के लिए इष्टतम पीएच कितना होता है? अर्थात कितनी पीएच जो एंजाइम है, एमाइलेज एंजाइम है, वो स्टार्च को जब तोड़ता है तो इस प्रतिक्रिया के लिए कितना पीएच मान होता है, यह बताना है। ऑप्शन है six, six point two, six point four, six point seven. तो इसका हमें सही जवाब देना है कि कितने पीएच मान पर जो एमाइलेज एंजाइम है वह स्टार्च को तोड़ता है। जो हमारी लार में पाए जाने वाला जो एमाइलेज एंजाइम है वह स्टार्च को तोड़ता है, तो उस समय पीएच मान कितना होना चाहिए? सिक्स, six point two, six point four या सिक्स पॉइंट सेवन। तो प्यारे साथियों, इसका सही जवाब आपको बताना है, क्या होगा इसका सही जवाब, और वीडियो को लाइक जरूर करना है। तो क्वेश्चन नाइन का आपको सही जवाब देना है कि कितना पीएच मान कितना होना चाहिए। जो हमारी स्लैबली एमाइलेज एंजाइम है वो जब स्टार्च को तोड़ता है तो उस समय पीएच मान कितना होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह होगा सिक्स पॉइंट सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है lock and key hypothesis mechanism किससे संबंधित है? इसे हम ताला चाबी सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। तो शरीर में वसा को पचाने के लिए, एंजाइम की विशिष्टता को बताने के लिए, रिक्तिका के गठन के लिए या विस्फोटक। तो बताएं आप जो ताला चाबी सिद्धांत, इसको ताला चाबी सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, तो बताएं ताला चाबी परिकल्पना कहते हैं, ताला चाबी क्रियाविधि कहते हैं या ताला चाबी सिद्धांत, इन सब के नाम से यह जाना जाता है। तो इसका जो का, ये किससे संबंधित है यह बताना है। क्वेश्चन, क्वेश्चन टेन जो है इसका सही जवाब आपको देना है, क्या होगा कि यह किससे संबंधित है? शरीर में वसा को पचाने के लिए, एंजाइम की विशिष्टता के लिए, रिक्तिका के गठन के लिए या विस्फोटक किसी चीज को तोड़ने के लिए। तो बताएं सभी लोग इसका सही आंसर क्या होगा। जो ताला चाबी सिद्धांत है वह किसके लिए प्रसिद्ध है या किसके लिए यह जाना जाता है?
ताला चाबी परिकल्पना भी इसे कहा जाता है, ताला चाबी सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो सही जवाब जो होगा इसका वह होगा एंजाइम की विशिष्टता से संबंधित यह यह सिद्धांत जो है, यह जो एंजाइम होते हैं उनकी क्रियाविधि को यह प्रदर्शित करता है कि एंजाइम किस प्रकार से अपना कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? तो प्यारे साथियों, इसका हमें देना है सही जवाब कि वह कौन सा एंजाइम है जो हमारी लार में पाया जाता है। पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टाइलिन या काइमोट्रिप्सिन। तो इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब देना है। क्वेश्चन 11 आपकी स्क्रीन पर है। कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? पेप्सिन, ट्रिप्सिन, टाइलिन या काइमोट्रिप्सिन। इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। तो दीजिएगा सही जवाब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो के अंत में पूछा जाएगा आपसे एक प्रश्न, उस प्रश्न का देना है आपको जवाब। जब वीडियो खत्म हो जाए तो प्रश्न सुनने के लिए आपको पूरा वीडियो जरूर देना है और पूरे जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को अटेम्प्ट कीजिएगा, उनको देखिएगा कि प्रश्न किस प्रकार के हैं। ऐसा हो सकता है कि हमसे कोई प्रश्न नहीं बनता है तो उसमें अपना मोरल डाउन नहीं करना है, बल्कि हमें और आगे के प्रश्न देखने हैं। तो इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन 11 का जो सही आंसर होगा वह होगा टाइलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक दृष्टि से एंजाइम होते हैं। रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, वसा होते हैं, विटामिन होते हैं। तो प्यारे मित्रों, इसका सही जवाब आपको बताना है क्या होगा। क्या होते हैं जो रासायनिक दृष्टि से जो एंजाइम हैं वह क्या होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, वसा होते हैं या विटामिन होते हैं? तो प्यारे साथियों, इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा, क्वेश्चन 12 का जो सही जवाब होगा वह होगा प्रोटीन। सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं, लेकिन सभी एंजाइम प्रोटीन हो सकते हैं। इस बात को ध्यान रखें कि सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं, लेकिन सभी एंजाइम प्रोटीन हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एपो एंजाइम है एक। तो एपो एंजाइम क्या है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन है या एमिनो अम्ल है। तो क्वेश्चन 13 जो है वह आपकी स्क्रीन पर है, उसका आपको देना है जवाब कि जो एपो एंजाइम है वह क्या है, वह क्या है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन है या एमिनो एसिड है।
तो इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब देना है। एपो एंजाइम क्या है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन या एमिनो एसिड। तो एपो एंजाइम क्या है, इसको सही, इसका सही जवाब आपको बताना है। क्या होगा? एपो एंजाइम क्या है? प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, विटामिन है या एमिनो एसिड है। तो प्यारे मित्रों, जो एंजाइम है, एपो एंजाइम है, वह भी एक क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो अणुओं के संयुक्त होने की क्रिया को प्रेरित करने वाला एंजाइम क्या कहलाता है? दो अणु हैं, उनको संयुक्त करने के लिए प्रेरित करने वाला जो एंजाइम है वह क्या कहलाता है? उसको बताना है कि ये जो दो अणु हैं उनको संयुक्त करने वाला जो एंजाइम है उसको हम क्या कहते हैं? हाइड्रोलेजेज, सिंथे, सिंथेटेजेस या एस्टरेजेज या आइसोमरेजेज। क्या कहते हैं? आइसोमरेज क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर बताना है आपको कि दो अणुओं के संयुक्त होने की क्रिया को प्रेरित करने वाला जो एंजाइम है वह क्या कहलाता है। आप सभी लोग जब वीडियो का प्रीमियर डल जाता है तो उसके बाद आपको जो टॉपिक है वह मिल जाता है, तो उसको ज़रूर पढ़ें कि आप इस टॉपिक के प्रश्न देने वाले हैं, तो ज़रूर इस टॉपिक को ज़रूर पढ़ें बीच में। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वह होगा सिंथेटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह एंजाइम जो मंड अर्थात स्टार्च को शर्करा में बदलता है कहलाता है। हाइड्रोलेजेज, लाइपेज, एमाइलेजेज या न्यूक्लिएजेज। तो क्या कहलाता है वह एंजाइम जो स्टार्च अर्थात मंड बोलते हैं उसे, उसको वह शर्करा अर्थात ग्लूकोज में बदलने का काम करता है। तो क्या कहलाता है वह एंजाइम जो स्टार्च को शर्करा में बदलता है? तो प्यारे मित्रों, दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा। तो क्वेश्चन 15 का सही जवाब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें, चैनल को करना है सब्सक्राइब। वह एंजाइम जो शर्करा को, मंड को अर्थात स्टार्च को शर्करा में बदलता है वह क्या कहलाता है? एमाइलेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम का प्रोटीन भाग कहलाता है। एंजाइम जो होता है उसका जो प्रोटीन वाला भाग है वह क्या कहलाता है?
Apo enzyme, को एंजाइम, होलो एंजाइम, सहकारक। तो जो एंजाइम का प्रोटीन वाला भाग है वह क्या कहलाता है? एंजाइम का प्रोटीन वाला भाग क्या कहलाता है? Apo enzyme, को एंजाइम, हेलो एंजाइम, सहकारक। तो प्यारे साथियों, क्या होगा इसका सही जवाब? आपको बताना है कि एंजाइम का प्रोटीन वाला भाग क्या कहलाता है। Apo enzyme, को एंजाइम, होलो एंजाइम, सहकारक। तो क्वेश्चन 16 का सही जवाब जो होगा वह होगा को, इस क्वेश्चन का क्वेश्चन 16 का जो सही जवाब होगा वह होगा एपो एंजाइम। क्या होगा? एपो एंजाइम ही कहलाते हैं। क्या एंजाइम का जो प्रोटीन वाला भाग है वह क्या कहलाता है? Apo enzyme. पेप्टाइड बॉन्ड किसके बंध, किसके बीच पाया जाता है यह बताना है। जो पेप्टाइड बॉन्ड है या पेप्टाइड बंध है यह किनके बीच पाया जाता है? एमिनो एसिड, ग्लूकोज अणु, सुक्रोज अणु, ग्लिसरॉल अणु। तो प्यारे साथियों, इसका सही जवाब आपको बताना है कि जो पेप्टाइड बॉन्ड है वह किनके बीच पाया जाता है? एमिनो अम्ल के बीच में, ग्लूकोज अणु के बीच में, सुक्रोज अणु के बीच में या ग्लिसरॉल के बीच में। तो पेप्टाइड बॉन्ड किसके बीच पाया जाता है, इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब बताना है कि किनके बीच पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाता है। क्वेश्चन 16 का सही जवाब आपको बताना है, कमेंट करिएगा क्या होगा इसका सही जवाब। पेप्टाइड बॉन्ड किसके मध्य पाया जाता है, किसके बीच पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वह होगा एमिनो एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम का कौन सा गुण नहीं है? एंजाइम का कौन सा गुण नहीं है यह बताना है। वे प्रोटीन होते हैं, वे जीव रासायनिक क्रियाओं के वेग को बढ़ाते हैं, वे क्रिया में वैशेषिक होते हैं, वे क्रिया में उपयोगी होकर समाप्त हो जाते हैं। नहीं, तो इस क्वेश्चन का आपको सही जवाब बताना है कि क्वेश्चन जो 18 है उसका सही जवाब बताना है कि एंजाइम का कौन सा गुण नहीं है। क्या वे प्रोटीन होते हैं? वे रास, जीव रासायनिक क्रियाओं में के वेग को बढ़ा देते हैं। जो शरीर के जीव रासायनिक क्रियाओं का मतलब है जो कोशिका के अंदर होने वाली जो क्रियाएं होती हैं, रासायनिक क्रियाएं होती हैं, उनको हम कहते हैं जीव रासायनिक क्रियाएं। वे क्रिया में वैशेषिक होते हैं, अर्थात जब भी कोई रासायनिक क्रिया होती है तो उसमें वह विशेष स्थान रखते हैं, या वे क्रिया में उपयोगी होकर समाप्त हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आपको बताना है क्या होगा कि एंजाइम का कौन सा गुण नहीं है।
एंजाइम कौन सा गुण प्रदर्शित नहीं करते हैं, इस बात को आपको बताना है। तो क्वेश्चन 18 का जो सही जवाब होगा वह होगा वे क्रिया में उपयोगी होकर समाप्त हो जाते हैं। वे क्रिया में उपयोगी होकर समाप्त नहीं हो जा होते हैं, बल्कि क्रिया को के वेग को बढ़ा करके वो अलग हो जाते हैं और दूसरी क्रिया को बढ़ाने का काम करते हैं, समाप्त नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? प्रोटीन का संश्लेषण या प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है यह बताना है आपको। राइबोसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्रोमोसोम में या सेंट्रोसोम में। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आपको देना है कि प्रोटीन संश्लेषण कहाँ पर होता है। राइबोसोम में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, क्रोमोसोम में होता है, सेंट्रोसोम में होता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब आपको देना है। तो क्वेश्चन 19 जो होगा, उस क्वेश्चन 19 का जो सही जवाब होगा वह क्या होगा? राइबोसोम। प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? राइबोसोम में। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, कोशिका में पाचक एंजाइम अधिकतर कहाँ होते हैं? कोशिका में जो पाचक एंजाइम है वह कहाँ होते हैं अधिकतर? राइबोसोम में, लाइसोसोम में, गोल्गी काय में या कोशिका भित्ति में। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब देना है। फिर इस क्वेश्चन के बाद सुनना है आज का प्रश्न, जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जब वीडियो खत्म हो जाए तब बताएंगे आप इस प्रश्न का सही जवाब जो पूछा जाएगा उसका जवाब आपको कमेंट करके बताना है। तो इस प्रश्न का अभी सभी लोग जवाब दीजिएगा, क्या होगा? कोशिका में पाचक एंजाइम अधिकतर कहाँ होते हैं? तो बताएं सभी लोग क्या होगा इसका सही जवाब। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपको बताना है, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही जवाब। क्वेश्चन 20 जो है आपकी स्क्रीन पर है और क्वेश्चन 20 का जो सही जवाब होगा वह होगा लाइसोसोम। तो लाइसोसोम में अधिकतर पाचक एंजाइम पाए जाते हैं। प्यारे साथियों, इसके पहले आप क्वेश्चन सुनने के पहले आपको एक और सूचना सुननी है कि अगर आप studykr के द्वारा जो एक सीरीज चलाई जा रही रही है जिसमें lucent के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लाइव डिस्कस किया जाएगा, उसका सीरीज है, उसका टेस्ट देना होगा आपको। तो अगर वो टेस्ट आपको ज्वाइन करना है तो आपको सौ रुपये में उसका रजिस्ट्रेशन कराना होगा। और अगर आपको उसका पूरी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल पर विजिट करें, आपको मिल जाएगा एक वीडियो। तो उस वीडियो में उस टेस्ट की पूरी जानकारी दी गई है। तो प्यारे साथियों, आप उस टेस्ट को ज़रूर ज्वाइन करें।
तो आज का प्रश्न जो है वह बताना है कि मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी अस्थि का नाम क्या है। प्रश्न एक बार और सुन लें, जिसका जवाब आपको वीडियो खत्म हो जाने के बाद देना है। और प्रश्न यह है, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी अस्थि का नाम बताना है, अर्थात सबसे बड़ी वॉन जो है मनुष्य के शरीर में कौन सी होती है यह बताना है। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है studykr को तो सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम पर ज्वाइन करें हमें, फेसबुक पर फॉलो करें, ट्विटर पर फॉलो करें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इन सब की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है और कमेंट करके हमें इस प्रश्न का सही जवाब देना है कि मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी अस्थि का नाम क्या है। तो चलिए चलते हैं, लेते हैं विदा, तब तक के लिए जय हिंद।